नमस्कार दोस्तों, वैनम एकेडमी में आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक क्या है? एनालॉजी। क्या है हमारे पास? रुकिए मैं पेन सेलेक्ट कर लेता हूँ, दो मिनट स्टार्ट करते हैं। चलिए, आज का हमारा पहला टॉपिक क्या है? एनालॉजी यानी सादृश्य। क्या है हमारे पास? सादृश्य। या हमें क्या देखनी है? समानता, ठीक है ना। हमें क्या देखनी है यहाँ बेसिकली? समानता, सादृश्यता, ठीक है ना। एनालॉजी कैसे बनेंगे क्वेश्चन? क्वेश्चन के थ्रू फास्ट रिवीजन में डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है ना। चलिए देखिए, सबसे पहले आपको ये क्वेश्चन दिया हुआ होगा, ठीक है ना। ये क्वेश्चन आपको शो हो रहा है, ठीक है। इस पे आपको करना क्या है, सबसे पहले कि आपको देखना है बारह, यहाँ पे हमारे पास क्या है बारह और फोर्टी सिक्स, वन फोर्टी सिक्स, इनके बीच में क्या रिलेशन है, इनके बीच में आपको रिलेशन देखना है, ठीक है ना। तो मैं अगर देखूं इत्मीनान से, बहुत टाइम रहेगा इस एग्जाम में, हमें सिर्फ रिलेशन पता लगाना है। रिलेशन क्या है, अगर मैं बारह का स्क्वायर करूं, बारह का स्क्वायर तो हमारे पास क्या होता है एक सौ चौवालीस, लेकिन ये तो छियालीस है, मतलब ये किया हुआ है, यानी कि कहने का मतलब कि बारह का स्क्वायर प्लस टू किया हुआ है, है ना। यानी यानी हमारे पास जो भी ये वाली संख्या है इसका रिलेशन क्या बन रहा है, बारह के स्क्वायर प्लस टू, तो ये भी जो संख्या होगी वो किसी न किसी के स्क्वायर के करीब होगी, है ना। तो अगर हमने पंद्रह का स्क्वायर किया है तो पंद्रह का स्क्वायर कितना होता है दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस, और यहाँ पे दो सौ पच्चीस में अगर हम दो का ऐड कर दें तो पच्चीस छब्बीस सत्ताईस, यानी हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा पंद्रह। इतनी बात समझ में आई। सादृश्यता में हमें कुछ नहीं करना, हमें क्या देखना है, रिलेशन देखना है। एनालॉजी में इन दोनों के बीच जो रिलेशन है वही रिलेशन यहाँ की संख्याओं पे हो जाता है। इतनी बात समझ में आई। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। <clears throat> ये देखिए, सबसे पहले हम इस क्वेश्चन को देखते हैं। ये क्वेश्चन में हमें सबसे पहले इन दोनों के बीच में रिलेशन फाइंड करना है, ठीक है ना। चलो आओ रिलेशन फाइंड करने की कोशिश करते हैं कि रिलेशन इन दोनों के बीच में क्या है। चलो आओ देखते हैं। देखो सबसे पहले ये जो ट्रायंगल है, ये जो ट्रायंगल है यहाँ पे जो बना हुआ है ये ट्रायंगल, तो इसमें जाके यहाँ पे कोई भी ट्रायंगल नहीं है, है ना। इसमें यहाँ पे कोई भी ट्रायंगल नहीं है, लेकिन ये ट्राय ये जो यहाँ पे इसके अंदर आकृति बनी हुई है, ये आकृति, ये आकृति एज it is यहाँ पे बनी हुई है। इसका मतलब, इसका मतलब क्या है, आप यहाँ पे दो आकृति दी हुई है। पहली आकृति हमारे पास ये है जो कि यहाँ पे सेम एज it is है, ठीक है ना, इतनी बात समझ में आई। लेकिन जो हमारे पास दूसरी आकृति है उसमें कितनी भुजाएं, एक दो तीन, त्रिभुज है। लेकिन यहाँ जाके ये क्या हो गया, एक दो तीन चार पाँच, यहाँ जाके ये क्या हो गया, पांच भुजाएं हो गई हैं। यहाँ तो क्या था ये तीन भुजाएं और यहाँ पे पांच भुजाएं हो गई हैं, मतलब दो भुजाएं क्या हो गई हैं, एक्स्ट्रा ऐड हो गई हैं। और तो अब हमारे पास रिलेशन पता चल गया कि ये वाली आकृति सेम है और इसमें दो भुजा ऐड हो गई हैं, ठीक है, और ये इधर की तरफ शिफ्ट हो गई है। ये देखिए कुछ ऐसा बन चुका है अब ये, ठीक है ना। चलिए मैं इसको रफ कर देता हूँ यहाँ से।
अब देखिए सेम इसी तरह यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, ये भुजा यहाँ पे सेम रहेगी, ये भुजा यहाँ पे क्या रहेगी, सेम रहेगी। अब आपको क्या करना है, ऑप्शन देखना है। ऑप्शन पे देखिए, ऑप्शन पे देखिए, और ये वाला जो है इसको हमें क्या करना है, यहाँ पे दो भुजाएं इसमें ऐड कर देना है। यानी अभी इसमें हमारे पास कितनी भुजाएं हैं देख लीजिए, एक दो तीन चार पाँच, यानी हमें इसमें पांच भुजा में दो और ऐड कर देना है, मतलब यहाँ पे हमें सप्तभुज बनाना है, ठीक है ना, सात भुजाओं वाला बनाना है। चले आओ देखते हैं। सबसे पहला हमारे पास ये तो होगा नहीं, क्यों? क्योंकि ये देखो ये तो सेम है, पहला ऑप्शन गलत हो गया। दूसरा ऑप्शन चेक करते हैं, दूसरा ऑप्शन भी नहीं होगा। तीसरा ऑप्शन चेक करते हैं, दूसरा ऑप्शन क्यों नहीं होगा, सेम देखो ये आकृति भी तो बदल रही है, आपको देखना पड़ेगा कहाँ, यहाँ मैं थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ। ये देखिए ये जो आकृति है, ये जो आकृति है ये शिफ्ट भी तो हो रही है इधर, तो इसका मतलब ये भी नहीं हो पाएगा। सेकंड ऑप्शन भी नहीं, थर्ड ऑप्शन देख लेते हैं। हाँ थर्ड हो सकता है, क्यों? क्योंकि ये आकृति इधर शिफ्ट हुई है और ये भी हो सकता है। लेकिन सात भुजाएं जिसमें होंगी, यहाँ पे पहले कितनी थी हमारे पास भुजाएं, ये देख लीजिए, मैं थोड़ा सा रफ कर देता हूँ। यहाँ पे हमारे पास कितनी भुजाएं हैं, एक दो दो तीन चार पाँच, और दो हमें ऐड भी करनी है, यानी हमें टोटल सात भुजाएं निकालनी है। तो सात भुजाएं जिसमें होगा वही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। आइए इन दोनों को चेक करते हैं। यहाँ पे हमारे पास कितनी भुजाएं हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, बिल्कुल सही सात भुजाएं। यहाँ पे कितनी है, एक दो तीन चार पाँच छः, तो यहाँ पे छः भुजाएं, इसलिए ये गलत और ये वाला हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो हमें क्या बताना है, दो के बीच में रिलेशन देखना है और तीसरी आकृति हमें गेस करनी है। आपने, आपको समझ में आया? समझ में आया? एक बार फिर से देख लीजिए, एक बार फिर से देख लीजिए। देखिए यहाँ पे तीन भुजाओं वाला था, यहाँ पे क्या हो गया, पांच भुजाओं वाला हो गया। कितनी भुजाएं, दो भुजाएं ऐड हो गई, ठीक है। और ये लेफ्ट में था, इधर इधर राइट में आ गया, ठीक है। अब देखिए इसी तरह से हमने इसे क्या किया, यहाँ पे कितनी भुजाएं थी, पांच भुजाएं थी, इसको यहाँ पे पांच भुजाएं थी, मतलब यहाँ पे आके इसको क्या सात भुजाएं बनना था, ये इधर लेफ्ट में है तो इधर राइट में होना था, जिसकी वजह से हमारा ऑप्शन नंबर कौन सा, ये वाला थर्ड ऑप्शन हमारा एकदम करेक्ट है, ठीक है ना। चलिए आइए नेक्स्ट ऑप्शन देख लेते हैं। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या है, ये देखिए। अब इन दोनों के बीच में सबसे पहले आपको रिलेशन फाइंड करना है जी और जे में। जी से अगर मैं कहूँ मेरे पास क्या है, जी टी यू, ठीक है ना। बहुत जल्दी आपको रिलेशन देखना है। हमारे पास क्या है, जे डब्ल्यू एक्स, ठीक है ना। जी एच आई जे यानी प्लस तीन ऐड किया हुआ है, T U V W plus तीन ऐड किया हुआ है, यू वी डब्ल्यू एक्स, ठीक है ना, यू वी डब्ल्यू एक्स यहाँ पर भी तीन ऐड किया हुआ है। मतलब इन सब में क्या किया हुआ है, प्लस तीन ऐड किया हुआ है। तो आपको क्या करना है, सी एम एन, आपके पास क्या है, सी एम एन, इसमें भी आपको क्या करना है, तीन ऐड कर देना है। तो आपके पास तीन ऐड करोगे तो क्या हो जाएगा, C D E F L M N O P N O P Q, यानी एफ पी क्यू आपका आंसर होने वाला है, जो कि आपका क्या है, सेकंड नंबर ऑप्शन है। कुछ नहीं करना है, बस आप लोगों को एनालॉजी में, सादृश्यता में दो के बीच का रिलेशन निकालना है और उसी रिलेशन को तीसरे के साथ चिपका के आंसर बता देना है। इतनी बात अगर आप लोगों को समझ में आई हो तो चलिए तीसरा क्वेश्चन आप लोगों को बिल्कुल, आप लोगों को क्या करना है, इसको पॉज करना है और सबसे पहले इसको एक बार अपने से करना है, सबसे पहले अपने से करना है। पॉज करिए वीडियो को, इस क्वेश्चन को अपने से करिए, फिर मैं बताता हूँ, ठीक है ना। सबसे पहले अपने को करिए, ठीक है ना। ये क्वेश्चन नंबर कौन सा है मैं देख लेता हूँ, तीन है शायद, थर्ड नंबर क्वेश्चन नंबर है। इसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए और ग्रुप में जितने भी लोग, प्लीज़ यार आप लोग जितने भी लोग देख रहे हो एक बार ग्रुप में मैसेज कर दिया करो, थोड़ा मोटिवेशन मिलता है, ठीक है ना, आप लोगों को बताने का, नई नई चीज़ें सिखाने का। तो इस क्वेश्चन को आप लोग आंसर करोगे कहाँ पे, ग्रुप पे करोगे, पेड वाले ग्रुप पे जो हम लोगों का चल रहा है व्हाट्सएप पे, ठीक है ना। वहाँ पे आप लोगों को इसमें मैसेज करना है कि क्वेश्चन नंबर तीन का आंसर स्क्रीनशॉट सहित आपको मैसेज करना है कि सर इसका आंसर ये है, ठीक है ना। चलो नेक्स्ट हम चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पे चलते हैं। ये देखिए यहाँ पे भी हमें क्या बनाना है, रिलेशन बनाना है। पहले दो के बीच में क्या रिलेशन है वही हमें तीसरे के साथ चिपकाना है, ठीक है ना। चलिए तो हमारे पास क्या है यहाँ पे, ए बी सी और डी, ठीक है ना, ए बी सी डी, और इस पे क्या लिखा है, एफ जी आई एच। अब आप यहाँ पे देखिए, आप यहाँ पे देखिए थोड़ी आपको कठिनाई होगी कि ए से एफ है ना, बी से जी, कोई सेंस नहीं बन रहा है। लेकिन अगर आप देखें यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे अगर आप देखें कि ए के बाद बी लिखा हुआ है, सॉरी ए के बाद हमारे पास क्या लिखा हुआ है, बी, बी के बाद सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा ये, ये चीज़ें ऐसे लिखी हुई हैं, ए बी सी डी, ठीक है ना, सी डी। तो ए के बाद बी, बी के बाद सी यहाँ पे लिखा हुआ है और डी ऐसे लिखा हुआ है। एफ के बाद जी यहाँ पे लिखा हुआ है, एच यहाँ पे लिखा हुआ है और आई यहाँ पे लिखा हुआ है, एफ जी एच आई। तो अब हम क्या करेंगे यहाँ पे, अब देखिए, अब देखिए यहाँ पे देखिएगा कि यहाँ पे कुछ सीरीज लिखी हुई है, समझने की बात करेंगे, सीरीज लिखी हुई है। कैसे सीरीज लिखी हुई है, देखिए ए बी सी और डी, ठीक है ना, यहाँ पे डी। अब ई नहीं लिखा हुआ है, ई नहीं लिखा हुआ है, एफ से चालू हुआ है, एफ सॉरी ई नहीं लिखा हुआ है, अब एफ से चालू हुआ है, एफ जी एच और आई, है ना, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या है हमारे पास, एच आई जे के, तो हम भी क्या है के तक गए, एल नहीं लिखेंगे, एल एम एन ओ पी ऐसे लिखेंगे, है ना। बात समझ में आई, एम एन ओ पी, तो हमारे पास क्या हो जाएगा, एम एन ओ पी आपका सर्वदा सत्य आंसर हो जाएगा। एक बार फिर समझते हैं, एक बार फिर समझते हैं ये सीरीज के बनी कैसे, एक बार और थोड़ा समझ लेते हैं ये सीरीज बनी कैसे है, इसके पीछे का आइडिया क्या है, ठीक है ना, एक बार और समझ लेते हैं। देखिए हमारे पास इन्होंने क्या कहा, ए बी, फिर इन्होंने सी यहाँ लिखा, डी यहाँ लिखा, ठीक है ना, पहले नंबर, दूसरा नंबर, तीसरा नंबर, चौथा नंबर, ठीक है ना, फिर पांचवा इन्होंने ई नहीं लिखा, फिर छठवां लिखा एफ जी एच आई। तो इन्होंने क्या किया, पचमा, छठमा, सतमा, आठवां, नौमा, है ना। यानी इन्होंने एक दो तीन चार पचमे को नहीं लिखा, छठवां, सतवां, आठवां और एक पीछे नौवां। तो हमने भी क्या किया इसके साथ, एच आई जे के, तो हमने क्या किया, H I H I H I J K, तो हमने क्या लिखा, आठ नौ दस ग्यारह। हमने भी क्या किया, बारह को छोड़ दिया, बारह। फिर हमने क्या लिखा, तेरह चौदह पंद्रह सोलह, ठीक है ना, तेरह चौदह पंद्रह सोलह। तो तेरह हमारे पास क्या होता है, एम एन ओ और पी। तो ये हमारे पास क्या आ गया, आंसर आ गया। तो इतना आपको करना ही नहीं है, बस आपको लॉजिक पकड़ना है और लॉजिक के साथ आपको चल देना है, ठीक है ना। अच्छा क्वेश्चन था, बहुत बार एग्जाम में कभी-कभी ऐसा कोई भी कॉम्बिनेशन बना के दे सकता है। क्वेश्चन एंडलेस है, एंड है, क्वेश्चन की कोई सीमा ही नहीं। देखिए चलिए अब इस क्वेश्चन में देखते हैं, यहाँ पे ये वाली आकृति में जिसके अंदर स्टार है, अगली में कहाँ जा चुकी है, ऊपर जा चुकी है, लेकिन हमारे पास यहाँ पे कितनी भुजाएं थी, तीन भुजाएं थी, लेकिन ऊपर जाके कितनी हो गई, एक दो तीन चार पाँच, ऊपर जाके हमारे पास पांच भुजाएं हो गई, मतलब कितनी भुजाएं ऐड हो गई, दो भुजाएं ऐड हो गई, ठीक है ना। तो ये वाला भी हमारा डायग्राम कहाँ चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा, लेकिन इसमें कितनी भुजाएं हैं पहले, इसमें कितनी भुजाएं हैं देख लीजिए, <clears throat> इसमें कितनी भुजाएं हैं, एक दो तीन चार, तो इसमें भी चार में कितना दो ऐड हो जाएगा, तो ऊपर कितनी भुजा होनी चाहिए, छह भुजा होनी चाहिए, ठीक है। चलिए एक तो कॉम्बिनेशन बन गया। दूसरा देख लेते हैं, ये जो भुजा है, ये वाला जो डायग्राम है, इसको थोड़ा सा टिल्ट कर दिया गया है। इसको पहले ये कैसा था, ऐसा था, अब इसको कैसा कर दिया गया है, ऐसा कर दिया गया है, बाकी कोई चेंज नहीं किया गया है। तो इसको भी अगर हम थोड़ा सा 45 डिग्री घुमा देंगे, किस वाले डायग्राम को, इस वाले डायग्राम को, ये जो हमारे पास ऊपर दिया हुआ है, इस वाले डायग्राम को थोड़ा सा अगर हम घुमा देंगे तो फिर भी फर्क नहीं पड़ने वाला। क्यों? क्योंकि इसका बेस तो ऐसा ही रहेगा, है ना। यानी इसको हमें क्या करना है, ऊपर दो भुजाएं जोड़नी है, जिसमें हमारे पास दो भुजाएं एक्स्ट्रा होंगी, वही हमारा आंसर हो जाएगा। यहाँ पे हमारे पास कितना है, एक दो तीन चार, यानी हमारे पास यहाँ पे षटभुज होना चाहिए ऊपर, और ये उसके अंदर बने होने चाहिए सेम इसी तरह से, ठीक है ना। इतनी बात समझ में आई? चलिए आइए देखते हैं। तो <clears throat> इसको तो ये वाले पोर्शन को तो ऊपर जाना चाहिए। अब ऑप्शन एलिमिनेशन पे चलिए, इस वाले पोर्शन को तो ऊपर जाना चाहिए, ये वाला ऑप्शन नहीं है। ये ऊपर तो गया है, ऊपर बिल्कुल गया है, लेकिन भुजाएं कितनी है, एक दो तीन चार पाँच छः, बिल्कुल छः भुजाएं हैं, और ऊपर वाला घूमेगा भी तो इस तरह होगा, ये भी ऑप्शन हो सकता है। और चेक कर लेते हैं, ये तो बिल्कुल भी नहीं होगा, और चेक कर लेते हैं, हाँ ये, लेकिन यहाँ पे देखिए चार भुजाएं हैं, इसलिए ये भी नहीं होगा। तो हमारा ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी एकदम सर्वदा सत्य आंसर हो जाएगा। बस आपको इन दोनों के बीच में क्या करना है, रिलेशन फाइंड करना है इन दोनों के बीच में, ठीक है ना। इन दोनों के बीच में आपको रिलेशन फाइंड करना है, वही सेम रिलेशन आपको यहाँ पे चिपकाना है, ठीक है। समझ में आ रहा है एनालॉजी का टॉपिक? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, ये रहा थकना सोना, अगर थकना सोना है तो वर्षा बादल की परहेज, अधिक वजन किसमें होगा, सुबह टहलना या फिर विश्राम योग, इन चारों में से कौन सा होगा? आप लोग जल्दी से एक बार वीडियो को पॉज करिए और क्या करेंगे, कमेंट सेक्शन में कमेंट करने की कोशिश करेंगे, ठीक है ना। इससे आप लोगों का भी इन्वॉल्वमेंट बना रहेगा। चलिए आइए चेक कर लेते हैं। देखिए हमारे पास क्या है, जब हम थक जाते हैं, थकान लगती है तो ऑटोमेटिकली हमें क्या आती है, नींद आती है, यानी हम सो जाते हैं, ठीक है ना। तो परहेज जरूरी नहीं है, सुबह टहलना भी ज़रूरी नहीं, सुबह हो तो तुम टहलने लगो, लेकिन थक जाते हो जब तो सोना तो ज़रूरी हो जाता है। विश्राम योग ये तो कुछ मेल ही नहीं खा रहा है, है ना, ये तो मेल ही नहीं हो रहा है। तो हम क्या करेंगे, जब बादल आते हैं तो वर्षा होनी ही है, थकान है तो सोना पड़ता ही है, बादल है तो वर्षा होनी ही है, इसलिए ये हमारे पास क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। एनालॉजी का टॉपिक चल रहा है, ठीक है ना। चलो इसमें क्या है, जी डब्ल्यू आर है ना, क्या लिखा है, G H W Z R W, ठीक है ना। जी इसमें क्या करेंगे, plus one, G H W X Y Z, यानी यहाँ से यहाँ तक आने में हमने क्या किया है, plus three, R S T U V W, यानी हमने यहाँ पे क्या किया है, प्लस पाँच किया है, है ना। तो पहले में प्लस एक, फिर प्लस तीन, प्लस पाँच, है ना। तो यहाँ पर भी सी में प्लस एक, डी जे में कितना करेंगे, प्लस तीन, तो E F G H I J K L M, है ना, तो एम। और ओ में हम कितना ऐड करेंगे, पाँच ऐड करेंगे, तो O P Q R S T, तो P Q R S T यानी D M T, D M T हमारे पास कहीं पे है, ये ऑप्शन, सेकंड ऑप्शन। बस आपको दो में ढूंढना है रिलेशन, तीसरे में आपको ऑटोमेटिकली चिपका हुआ मिल जाएगा, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट हमारे पास क्या है, पौधा बढ़ता है, पौधा बढ़ता है, संघर्ष जीतता है, नहीं कह सकते ऐसा, पिंट तरल, ये तो मुझे समझ ही नहीं आ रहा ऑप्शन क्या दिया, लकड़ी स्टील, ये तो कुछ नहीं। देखिए पौधा बढ़ना, जैसे कहते हैं ना पौधा बढ़ रहा है तो आग जल रही है, यानी आग का जलना, आग जलना, ये हमारे पास क्या हो जाएगा, एनालॉजी का करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए आइए इस पे देखिए, ये बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, इसको मैं आपको ऑप्शन लिखे देता हूँ, 225, 144, 169, 361, यानी 169 और 361, ये आपके पास चार ऑप्शन है। इनको आपको क्या करना है, यहाँ पर भी कमेंट करना है और आप लोगों को पेड वाला जो ग्रुप है वहाँ पर भी आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट में ज़रूर आप लोग कमेंट करिएगा। क्यों? क्योंकि ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इन सारे क्वेश्चन में सबसे अच्छा क्वेश्चन यही है, ठीक है ना। तो इसी के साथ इस क्लास को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। कैसी लगी आपको क्लास ज़रूर बताइएगा। क्विक रिवीजन है, कोई टाइम पास नहीं, प्लीज़ एक बार सब लोग पढ़ लीजिएगा, प्लीज़ एक बार आप सबको ये ज़रूर पढ़ना है। चलिए तो आज की क्लास को यहीं पर समाप्त करते हैं, धन्यवाद।